जैसा कि आप सभी जानते हैं, सरस्वती विद्या मंदिर विवेकानंदपुरम में 16 फरवरी को विद्यारंभ संस्कार होने जा रहा है। इसमें आप अपने बच्चों को लेकर आएँ और उनका विद्यारंभ संस्कार करवाएँ। विद्यारंभ संस्कार, जब बालक या बालिका शिक्षा ग्रहण करने के योग्य हो जाती हैं, तब यह संस्कार किया जाता है। इस संस्कार को विद्यारंभ संस्कार कहा जाता है। इसमें बच्चे में अध्ययन का उत्साह पैदा किया जाता है। वहीं अभिभावकों और शिक्षकों को भी उनके दायित्वों के प्रति जागरूक किया जाता है, जिससे वो बच्चे को अक्षर ज्ञान, विषयों के ज्ञान के साथ श्रेष्ठ जीवन का अभ्यास करा पाएँ। वैसे तो हमारे जीवन में विद्या और ज्ञान की अहमियत हम सभी जानते हैं, लेकिन हिंदू धर्म में इसका स्थान सर्वोच्च है। यही कारण है कि जब बच्चा पाँच वर्ष का हो जाता है, तब यह संस्कार पूरे विधि विधान के साथ किया जाता है। आइए जानते हैं विद्यारंभ संस्कार के बारे में। विद्यारंभ संस्कार का महत्व। हमारे जीवन में विद्या और ज्ञान का महत्व प्राचीन काल से ही रहा है। भारत में शिक्षा को लेकर कितनी जागरूकता थी, इसका अंदाज़ा तक्षशिला और नालंदा जैसे विश्वविख्यात विश्वविद्यालयों से लगाया जा सकता है, क्योंकि ये दोनों विश्वविद्यालय भारत में ही स्थित थे। दुनिया भर के छात्र यहाँ शिक्षा ग्रहण करने आते थे। हम सभी अपने बच्चों को विद्या में निपुण बनाना चाहते हैं, अतः विद्या आरंभ संस्कार द्वारा बालक बालिकाओं में ज्ञान के प्रति जिज्ञासा डालने की कोशिश की जाती है। साथ ही उनमें सामाजिक और नैतिक गुणों का भी विकास।